Hello friends, welcome to industrial E and I engineering. दोस्तों आज का topic है LINEAR HEAT SENSOR और LINEAR HEAT DETECTOR के बारे में देखेंगे, जो कि मेरे पास एक हमने केबल भी ले रखा है सो that आपको कॉन्सेप्ट क्लियर सकते हैं, जो कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से। ये जो है LHS और LHD, ये हमारा FDA system के अंतर्गत आता है दोस्तों, फायर डिटेक्शन अलार्म के थ्रू। तो इसको हम देखेंगे दोस्तों कैसे क्या काम करता है और इसके बारे में कुछ बेसिक। सबसे पहले दोस्तों इसको जान लेते हैं बेसिकली होता क्या है। तो ये जो दोस्तों है सबसे बहुत ही कॉमन मेथड है हमारा फायर डिटेक्ट करने के लिए, जो कि इंडस्ट्री में ऑपरेशनल जो प्लांट है उसमें ये हम लोग यूज करते हैं दोस्तों इसको। ये जो दोस्तों क्या करता है कि फायर को डिटेक्ट करता है कहीं भी अलॉन्ग द लेंथ कहीं भी, और आपको कंट्रोलर को कमांड देता है कि हमारा यहाँ पे आग लग गया है, जिसकी वजह से कंट्रोलर एक जो भी अलार्म है क्रिएट करेगा और सबको अवेयर करेगा यहाँ पे ऐसा एक्सीडेंट होगा, इसे मेजर एक्सीडेंट होने से बचा सकता है दोस्तों। ये हो गया एल एच। ये जो दोस्तों दिखता है ये अंदर में जो है, ये हमने आपको फोर वायर सिस्टम दिखाया है, टू वायर सिस्टम भी बेसिकली होता है दोस्तों। तो ये जो देख पा रहे हैं आप दोस्तों, ये फोर वायर सिस्टम है हमारे पास। तो ये है, इसके अंदर जो देखेंगे केवल जो दोस्तों ट्विस्टेड है, एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होकर ट्विस्ट किया हुआ है। तो इसे इसमें जो है टू पेयर है, that is equal to four cable है। तो ये फोर वायर सिस्टम हो गया दोस्तों। टू वायर सिस्टम भी यूज होता है दोस्तों। नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों इसका वर्किंग प्रिंसिपल, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसा कि दोस्तों पता है टेम्परेचर जो होता है दोस्तों दो तरह का होता है, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव। तो पॉजिटिव टेम्परेचर जो होता है पीटीसी, जो हमारा आरटीडी है वो पीटीसी के अंतर्गत आता है, और ये हो गया एनटीसी। एनटीसी ने मतलब negative temperature coefficient, PTC it means positive temperature coefficient. तो पीटीसी के अंदर आरटीडी आ गया, उसमें क्या होता है दोस्तों कि हमारा टेम्परेचर जब कब बढ़ता है, जब रेजिस्टेंस बढ़ता है। लेकिन इस केस में एनटीसी के केस में दोस्तों होता है कि जब रेजिस्टेंस हमारा कमता है तो टेम्परेचर बढ़ता है, जस्ट अपोजिट। इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है एनटीसी है दोस्तों। <clears throat> इसका जो दोस्तों हमारा रेजिस्टेंस वैल्यू है वो डिपेंड करता है लेंथ पे, आप जितना जैसा यूज करेंगे और आपका टेम्परेचर पे। नॉर्मल हम लोग दोस्तों इसका <clears throat> जो है 68 डिग्री सेंटीग्रेड को लेकर एक आइडियल कंडीशन से लेकर चलते हैं, और आप अगर रिक्वायरमेंट ज़्यादा है तो उस हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं दोस्तों। तो ये हो गया वर्किंग प्रिंसिपल। अब दोस्तों इसको कुछ हम diagram से भी और इसके स्ट्रक्चर से भी देख लेंगे <clears throat> और पॉइंट्स वाइज देखेंगे दोस्तों, जो सो that आपको मैं क्लियर कर सकूँ। तो सबसे बड़ा चीज़ है दोस्तों ये हमारा आपको दिख, दिख पा रहा हो दोस्तों, ये इसका इंटरनल जो है, तो ये, ये जो देख रहे हैं इसके ऊपर लेयर लगे हुए हैं। तो इसमें दोस्तों सबसे ऊपर वाले जो दोस्तों देख रहे हैं ये आउटर जैकेट इसको बोलते हैं, जैसा कि यहाँ दिया है। इसके अंदर भी इसके ऊपर एक लेयर लगा हुआ है जिसको बोलते हैं हीट सेंसिंग पॉलीमर, उसके अंदर में एक प्रोटेक्टिंग लेयर है। ये जो देख रहे हो दोस्तों ये जो केबल, इसके ऊपर एक लेयर लगा है। जब हम यूज करेंगे तो इसको पहले सबसे पहले रब करेंगे इसके ऊपर, उसके बाद हम इसको लाइन में लेंगे, अदरवाइज ये रेजिस्टेंस वैल्यू नहीं दिखाएगा, ये हमारा वैल्यू गलत दिखाएगा दोस्तों। तो इसको यूज करने से पहले इसको हमको रब करना पड़ता है इसके ऊपर, क्योंकि कोटिंग लगा हुआ है जिसको बोलते हैं प्रोटेक्टिंग कोटिंग। <clears throat> तो ये दोस्तों अब काम कैसे करता है वो जानना है। तो सबसे पहले मैंने एक FDA system का एक छोटा सा सर्किट ले रखा हूँ, कनेक्शंस कैसे होता है तो मैं इसको सबसे पहले समझाऊंगा। तो दोस्तों इसमें होता क्या है, ये देख सकते हैं ये कंट्रोलर है, इस कंट्रोलर से हमारा FDA system को जाएगा और यहाँ से हमारा जेबी के थ्रू, जंक्शन बॉक्स के थ्रू आपका केबल जो है ये ये जो हम केबल देख रहे हैं ये हमारा लेइंग होगा और ये हमारा जाकर आगे एक दोस्तों इंड रेजिस्टेंस लगा रहता है, एंड ऑफ लाइन रेजिस्टेंस जिसको बोलते हैं। नॉर्मली हम लोग 8.2 किलोवाट की किलो ओम यूज करते हैं ये दोस्तों। तो ये होता क्या है दोस्तों कनेक्शन इसका, सपोज हमने फोर वायर है, अगर हम टू वायर की बात करें तो यहाँ से क्या है कि केबल जाएगा, कनेक्शंस दोनों दोनों टीवी में लगेंगे, टीवी के आउट से हमारा केबल जाएगा और यहाँ पर हमारा इन रेजिस्टेंस में दोनों लगेंगे और इन रेजिस्टेंस क्या आगे में रेजिस्टेंस लगा हुआ, तो सो that एक जो केबल गया तो आगे में रेजिस्टेंस लगा। सपोज ये केबल एक आया, ये इसमें एक रेजिस्टेंस लगा है, फिर ये आगे आके लूप हो गया, तो ये हो गया, ये आगे आकर दोनों ये टर्मिनल और ये टर्मिनल जो देख रहे हैं आके हमारा कंट्रोलर में लग गया, मतलब एक गया फिर रिटर्निंग में लूप हो गया, तो ये लूप बना, तो ये हमारा दोनों टर्मिनल कंट्रोलर में लग गया। फोर वायर सिस्टम में दोस्तों दो इधर से होगा और दो इधर से, ये दोनों चारों आकर यहाँ कंट्रोलर में लग जाएगा। ये है जो दोस्तों फोर वायर है, तो इसमें है दोस्तों हमारा ऑरेंज और हम लोग वाइट का पेयरिंग करते हैं और रेड और हमारा जो ब्लू है उसका पेयरिंग करते हैं, जो कि इस केबल पे भी मेंशन है दोस्तों, इस पर रिटर्न में लिखा हुआ है point one number code, coding colour coding जिसको बोलते हैं दोस्तों पे लिखा हुआ है। सो मैं आपको क्लियरली दिखा नहीं पाऊंगा इसलिए मैं जूम करके नहीं दिखा रहा हूँ। इस तरह से ये दोस्तों काम करता है। अब दोस्तों इसका जो है अब कंडीशंस है, कब ये एक्टिव होगा कब डीएक्टिव होगा। तो सबसे पहले दोस्तों कंडीशंस हम समझ लेते हैं। सबसे पहला कंडीशंस होता है दोस्तों open condition. Open condition it means कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो इफेक्ट नहीं पड़ेगा। सपोज मान लीजिए दोस्तों मैं आपको समझाने के लिए ड्राइंग कर रहा हूँ, एक केबल सेलर है, केबल सेलर रूम में एक केबल ट्रेंच है जिसको ट्रे बोलते हैं, इसके अंदर बहुत सारा केबल लेइंग हुआ है। अब देख सकते हैं हमने लिख रखा है पांच केबल, सपोज हमने एच टी केबल लेइंग है, तो ये जो है केबल इसको हम लोग इसमें लेइंग जो करेंगे वो जिगजैग पाथ में करेंगे। सपोज ऊपर जाएगा नीचे जाएगा ऊपर जाएगा ऐसे ऐसे जाकर, और ये फिर और ये दोनों टर्मिनल हमारा कंट्रोलर में आके लग जाएगा। सपोज इस किसी भी केबल में, किसी भी एक केबल में भी अगर आग लगे तो ये क्या है जिगजैग में है, तो कहीं भी आपको ये क्या है दोनों सेंस करेगा, प्रोटेक्टिव लेयर हीट होने के बाद से बर्न हो जाएगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, सेंस करने के बाद हमारा क्या है जो केबल ये दोनों शॉर्ट हो जाता है दोस्तों। इसका जो है ये दो देख रहे हैं आप केबल, ये दोनों मेल्ट करने के बाद ऊपर के लिए शॉर्ट कर जाता है। शॉर्ट करने के बाद से दोस्तों हमारा वो अलार्म चले जाता है, मतलब ये कंट्रोलर को कमांड देता है, कंट्रोलर वाला अलार्म के थ्रू आपको इंडिकेट कर देता है, अवेयर कर देता है। तो इसको आप कंडीशन से समझते हैं दोस्तों। सबसे पहला कंडीशन जो होता है इसको सर्किट के लिए हमारा ओपन सर्किट होता है। तो ओपन सर्किट में जो दोस्तों है अगर आप रेजिस्टेंस चेक करेंगे तो हमारा इन्फिनेटिव दिखाएगा। नेक्स्ट आता है नॉर्मल, जो ऑपरेटिंग कंडीशन है, normal it means healthy conditions, जिसमें क्या होता है दोस्तों हमारा रेजिस्टेंस जो है यहाँ पे सेम होगा, जो हमारा line of the end of the line resistance है वही होगा हमारा दोस्तों यहाँ पे, तो दोनों सेम होगा, उसमें कोई डिफरेंस, इट मीन्स वो हेल्दी कंडीशन है। नेक्स्ट आता है दोस्तों क्लोज सर्किट। तो क्लोज सर्किट में दोस्तों क्या होगा, ये एक्टिव होगा, इट मीन्स फायर को डिटेक्ट करेगा। तो उस समय क्या होगा दोस्तों, सब जब होगा, सपोज मान लीजिए यहाँ पर मैं एक दिखा रहा आपको, ये आग लगा कि ये जो केबल लेंगे इसमें आग लगा, आग लेने की वजह से क्या होगा, इसके ऊपर वाले जो हीट से आउटर जैकेट है वो मेल्ट कर जाएगा टेम्परेचर बढ़ने के, क्योंकि 68 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर लेंगे बढ़ेगा तो मेल्ट कर जाएगा। उसके बाद जो हीट सेंसिंग पॉलीमर है वो भी मेल्ट करेगा, जो प्रोटेक्टिंग टेप है वो जल जाएगा। और तो उसका जलने की वजह से क्या है कि ये दोनों जो है ट्विस्टेड रहता है दोस्तों, मतलब एक के ऊपर ऐसे रहता है, ऐसे रहता है। तो क्या है कि एक दूसरे से लगा हुआ तो आग लगने के वजह से क्या है दोनों क्या है शॉर्ट हो जाएगा। शॉर्ट हो गया इट मीन्स वो फायर को डिटेक्ट करेगा। शॉर्ट हुआ इट मीन्स क्या हुआ, रेजिस्टेंस वहाँ पे हमारा कम हुआ, मिनिमम हुआ। पहला कंडीशन जो बताया है ओपन सर्किट में वहाँ पे रेजिस्टेंस ज़्यादा था, और जो लास्ट वाले कंडीशन क्लोज सर्किट में रेजिस्टेंस हमारा मिनिमम हुआ और टेम्परेचर हमारा दोस्तों बढ़ा। तो इसीलिए दोस्तों बोलते हैं ये एनटीसी, इसका जो प्रिंसिपल है वो हुआ। तो ये जो हमारा हो गया, इसमें टेम्परेचर क्या हो गया, बढ़ गया और रेजिस्टेंस कम गया। तो इस तरह से ये काम करता है दोस्तों, कुछ इस तरह से, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा दोस्तों, सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से बोल सकते हैं आप इसको। और ये हमारा जो देख रहे हैं कंट्रोलर, जैसे कि बताया जेबी और केबल लेंगे, इसका जो जैसे कि मैंने आपको बताया, इसका जो केबल लिंक होगा जिग जैग पाथ में होगा, सो दैट आपको जल्दी से जल्दी आपको बता सके दोस्तों। तो ये जो दोस्तों इसका बहुत ही मेजर पॉइंट है जो कि हम लोग इंडस्ट्री में यूज करते हैं, मोस्टली केबल सेलर में, टैंक में अगर टेम्परेचर ज़्यादा हुआ तो आपको कंट्रोलर को थोड़ा अलार्म देगा, बजर बढ़ेगा, जिससे आप अवेयर हो जाएंगे कि यहाँ का कुछ ये प्रॉब्लम है। जाकर फिर इंजीनियर जो भी है टेक्नीशियन विजिट करेंगे, फिर उस प्रॉब्लम को रेक्टिफाई करेंगे। कभी कभी दोस्तों ये होता भी है कि हमारा इसमें कि फेक, मतलब अगर कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से कनेक्शन वनेक्शन की वजह से आ गया तो क्या होता है, जाके उसको रीसेट करना पड़ता है कंट्रोलर से और कनेक्शंस को फिर से ट्रबल शूटिंग करके हम लोग इसको नॉर्मलाइज करते हैं दोस्तों। तो कुछ इस तरह से दोस्तों ये जो हमारा है काम करता है। जैसा कि मैंने बता दिया दोस्तों, ये जो केबल है हमारा एनटीसी है, जिसको बोलते हैं L H S L H D, four wire system है। अगर टू वायर सिस्टम होगा तो उसमें दो ही केबल होगा जो दोनों कंट्रोलर में आ गया। जो ये दोस्तों है बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे लास्ट में जेबी में इंड रजिस्टर लगा रहता है, एंड ऑफ लाइन रजिस्टर, जो 8.2 किलो ओम का है दोस्तों। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होना जरूरी है, जो कि ये हमारा केबल के लेंथ पे जो रेजिस्टेंस ऐड होगा उसमें कोई भी इफेक्ट नहीं करता दोस्तों। तो कुछ इस तरह से दोस्तों काम करता है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और भी इनोवेटिव वीडियो लेकर आते रहूँगा दोस्तों इंडस्ट्री बेस्ड।